हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Vivek Singh Classes में। क्लास अलेवेंथ के मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग पढ़ रहे हैं एरर्स के बारे में, त्रुटियों के बारे में। और पिछले वीडियो में हमने आपको ये सिखलाया था कि एरर्स के कितने प्रकार होते हैं, उनको कैसे कैलकुलेट करते हैं। एरर्स के जो प्रकार हैं बच्चों, वो जो थियरेटिकली थे वो बहुत महत्वपूर्ण नहीं, इसलिए उनको आप याद रखो ना याद रखो, समझो ना समझो, वो बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। लेकिन मैथमेटिकली एरर्स जो चार प्रकार के थे उनको आपको याद रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो जल्दी से रिवाइज करते हैं कि उनका नाम क्या है और उनको कैलकुलेट करने का प्रोसेस क्या है। तो अगर आपको याद आ रहा हो तो पहले प्रकार का जो एरर है वो था एब्सोल्यूट एरर, जिसको रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा एक्स से। और ये जो डेल्टा एक्स है वो डिफरेंस होता है किसके किसके बीच का, कैलकुलेटेड वैल्यू, यानी कि जो हम आप कैलकुलेट करते हैं, या एक्सपेरिमेंटल वैल्यू भी उसे कह सकते हो, या उसे प्रेक्षित मान कहते हो, ऑब्जर्व्ड वैल्यू कहते हो, और रियल वैल्यू या स्टैंडर्ड वैल्यू के बीच का जो डिफरेंस होता है, इसी डिफरेंस को डेल्टा एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं और इसी को कहते हैं एब्सोल्यूट एरर। बच्चों, अगर हम कई ऑब्जर्वेशन बनाते हैं, कई ऑब्जर्वेशन करते हैं, कई बार कैलकुलेशन करते हैं, तो जाहिर सी बात है हर बार मेरे कैलकुलेशन या एक्सपेरिमेंट के बाद एरर आएगा, ऑब्जर्वेशन में एरर आएगा। सबका जब एब्सोल्यूट एरर निकाल करके एवरेज लेते हैं तो सेकेंड टाइप का हमको एवरेज मिलता, एरर मिलता है, जिसे हम आप नाम देते हैं मीन या एवरेज एब्सोल्यूट एरर, और उसे लिखा जाता है डेल्टा एक्स बार से। ठीक है, थर्ड टाइप ऑफ एरर होता है डेल्टा एक्स बार, यानी कि मीन एब्सोल्यूट एरर, और जो रियल वैल्यू है एक्स, इनके बीच का जो रेशियो होता है या इनका जो वैल्यू आता है उसे हम लोग कहते हैं फ्रैक्शनल एरर, भिन्नात्मक त्रुटि। और जब हम इसमें 100 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो जो वैल्यू आती है उसे कहते हैं परसेंटेज एरर। बच्चों, एरर के साथ हम अपने मेजरमेंट को कैसे एक्सप्रेस करते हैं ये भी हमने पिछले वीडियो में आपको समझाया कि अगर मान लो हम कोई फिजिकल क्वांटिटी एक्स मेजर कर रहे हैं और उसमें होने वाला जो मीन एब्सोल्यूट एरर है वो डेल्टा एक्स बार है, तो इसे हम रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, अपने आंसर को कैसे लिखेंगे, उसके लिखने का ट्रेडिशन क्या है, उसके लिखने का ढंग क्या है, वो ये है कि आप लिखते हो x plus minus delta x bar, और अगर फिजिकल क्वांटिटी एक्स का यूनिट है तो आप यूनिट लिखोगे, नहीं है तो आप यूनिट नहीं लिखोगे। अच्छा बच्चों, यूनिट से याद ये आया कि ये जो चार तरह के एरर्स आपके सामने हैं, इसमें से absolute error, mean absolute error, इन दोनों के तो यूनिट होते हैं और आपको यूनिट लिखने चाहिए इनके साथ, लेकिन फ्रैक्शनल एरर और परसेंटेज एरर के कोई भी यूनिट नहीं होते हैं क्योंकि ये सिमिलर क्वांटिटीज का रेशियो होता है। ठीक, तो ये बात जरूर ध्यान में रखिएगा। और अगर आपको ये सारी बातें समझ में आई हैं तो ठीक है, वीडियो को कंटिन्यू करते हैं आगे। अगर नहीं समझ में आई है तो रिक्वेस्ट है कि आप पिछला मेरा वीडियो देखिएगा जिसमें ये सारी चीज़ें डिटेल में है।
तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है कॉम्बिनेशन ऑफ एरर या Propagation ऑफ एरर। बच्चों, इसको समझाने का कई ढंग है, कई तरह से समझाया जा सकता है। जो मेन चीज है वो आपको ये समझ में आना है कि जो गलतियां होती हैं, जो एरर्स होते हैं, वो प्रोपेगेट करते हैं, वो गतिशील होते हैं। Propagation का मतलब गति करना, ठीक, और कॉम्बिनेशन का मतलब जोड़ना। तो इस हेडिंग का दोनों मतलब है, Propagation ऑफ एरर्स भी है और कॉम्बिनेशन ऑफ एरर्स भी है। तो Propagation ऑफ एरर का मतलब ये हुआ कि जो गलतियां होती हैं, जो त्रुटियां होती हैं, वो स्टैटिक नहीं है, रुकी नहीं है। अगर आप मेजरमेंट में गलती किए हो तो उसका इफेक्ट रिजल्ट पर पड़ेगा, ठीक है। फाइनल रिजल्ट जब आप दोगे तो उसमें उस छोटी से की गई गलती का इफेक्ट जरूर होगा, ठीक। इसको हम ऐसे भी आपको समझा सकते हैं कि जैसे मान लो कोई व्यक्ति, कोई मनुष्य बैंक से लोन लिया, ठीक है। रूल ये कहता है कि उस जो लोन लिया है उसके जो किस्त है, जो ईएमआई है, उसे हमें समय पर देना चाहिए। कोई घटना हुआ, वो व्यक्ति नहीं रहा, ठीक, तो वो जो लोन लिया वो नहीं दे पाएगा। जब नहीं दे पाएगा यानी कि बैंक के लॉजिक के हिसाब से लोन ना देना गलती है। तो क्या उस व्यक्ति के नहीं रहने से वो गलती वहीं पर रुक जाएगी? नहीं, वो जो लोन होगा वो लोन प्रोसीड कर जाएगी अगले पीढ़ी में, यानी कि उस व्यक्ति से होने वाले बच्चे या बच्ची के ऊपर उसका ब्याज जाएगा। उसकी जिम्मेदारी ये बनती है कि वह अपने से पहले किए गए गलती का भुगतान करे। लोन उसने लिया है, भुगतान इसको करना पड़ेगा, नियम तो ये कहता है। मेरे कहने का तात्पर्य यह है कि गलतियां जरूर इफेक्ट करती हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाती हैं। मेजरमेंट की गलती रिजल्ट को इफेक्ट करती है, ठीक। कॉम्बिनेशन ऑफ एरर में ही बच्चों सबसे कीमती सूत्र छुपा हुआ है इस पूरे टॉपिक का। कॉम्बिनेशन का तात्पर्य होता है जोड़ना, योग करना। तो बस अगर आप इतना जान गए तो आप इस टॉपिक को समझ चुके हो कि जब हम एरर करते हैं और एरर करने के बाद कैलकुलेशन करते हैं तो कैलकुलेशन में चाहे प्लस हो, माइनस हो, इनटू हो, डिवीजन हो, चार ही काम तो करते हैं। जोड़ते हैं, घटाते हैं, गुणा करते हैं, भाग करते हैं, और तो कुछ एक्स्ट्रा करते नहीं हैं। तो ये जो चार काम करते हैं, इन चारों काम में हमको गलतियों को केवल कंबाइन करना है, गलतियों को जोड़ना है। इसलिए इस टॉपिक का नाम है कॉम्बिनेशन ऑफ एरर। गलतियां हमेशा कंबाइन होती हैं, जुड़ती हैं, जुड़ती हैं, जुड़ती हैं, बस इतना याद रखो, ठीक। आप कुछ भी करो कैलकुलेशन में, आप कुछ भी करिए, लेकिन जो एरर्स है वो हमेशा ऐड होती है।
तो चलिए थोड़ा सा क्लियर करते हैं कि किस ऑपरेशन में, मतलब प्लस माइनस इंटू और डिवीजन में से किसमें गलतियों को ऐड करेंगे और कौन सी गलतियों को ऐड करेंगे, क्योंकि मेरे पास तो कई नम प्रकार के एरर हैं। ठीक, तो बच्चों इसको भी बड़े आसानी से आप याद कर सकते हो कि जो प्लस या माइनस की कैलकुलेशन होते हैं उसमें हमेशा मीन एब्सोल्यूट एरर जोड़े जाते हैं, ऐड किए जाते हैं, कंबाइन किए जाते हैं। ठीक, यानी कि अगर हम कोई फिजिकल क्वांटिटी प्राप्त कर रहे हैं दो या कई फिजिकल क्वांटिटी के जोड़ने या घटाने के बाद, तो उसकी जो एरर होते हैं उसमें से किस एरर को हम आप जोड़ेंगे, वो है मीन एब्सोल्यूट एरर। मतलब मेरे कहने का ये है कि अगर मान लो आपके पास कोई फिजिकल क्वांटिटी ए है जिसका वैल्यू है 10 प्लस माइनस पॉइंट वन मीटर, एक फिजिकल क्वांटिटी है B 20 plus minus point five metre, ठीक, और आपसे ये वैल्यू कैलकुलेट किया जाए कि ए प्लस बी का टोटल मान कितना होगा, तो आप ए प्लस बी का टोटल मान कैसे लिखोगे? पहले जो आपने मेजरमेंट किया है उसके रियल वैल्यू को ऐड कर लो, 10 प्लस 20 ये तो करोगे ही, लेकिन ये जो एरर्स हैं यही हम आपको समझा रहे हैं कि प्लस या माइनस की घटना में डेल्टा एक्स बार जो है यानी कि मीन एब्सोल्यूट एरर है उसे हमेशा ऐड किया जाता है। तो इसे आप ऐड करके लिखोगे point one plus point five, यानी कि रिजल्ट हो जाएगा thirty plus minus point six और इनका यूनिट हो जाएगा मीटर। इसी तरह से अगर आप फिजिकल क्वांटिटीज का माइनस करते हो, सब्ट्रैक्शन करते हो, तो भी जो एरर होगा, और कौन सा एरर, मीन एब्सोल्यूट एरर जो होगा उसे हमेशा ऐड किया जाएगा, भले ही आप फिजिकल क्वांटिटी के बीच में सब्ट्रैक्ट कर रहे हो। ठीक, अगर आप घटा भी रहे हो तो भी एरर आपको ऐड करनी है। याद करो हेडिंग का नाम है कॉम्बिनेशन ऑफ एरर। ठीक, तो कॉम्बिनेशन ऑफ एरर का मतलब यही है कि एरर हमेशा कंबाइन होती है, एरर हमेशा जुड़ती है, लेकिन प्लस माइनस के केस में आपको डेल्टा एक्स बार यानी कि मीन एब्सोल्यूट एरर को ही ऐड करना है। तो अगर आपको ए माइनस बी कैलकुलेट करना है या बी माइनस ए कैलकुलेट करना है, कुछ भी कैलकुलेट करना है, तो आप 20 में से 10 माइनस करोगे, 10 आएगा, प्लस माइनस एरर में माइनस नहीं करना, एरर हमेशा ऐड करना है, यानी कि point one plus minus point five तो हो जाएगा 10 प्लस माइनस पॉइंट सिक्स और यूनिट हो जाएगा मीटर। तो ये एक छोटा सा रूल है कि प्लस या माइनस करते समय जो मीन एब्सोल्यूट एरर है उसे हमेशा ऐड किया जाता है, उसे हमेशा कंबाइन किया जाता है, उसे हमेशा जोड़ा जाता है। इतना आपको याद हो गया होगा और याद हो जाना चाहिए। ठीक, दूसरा जो इवेंट हम लोग करते हैं या दूसरा ऑपरेशन जो करते हैं वो होता है इनटू का और डिवीजन का, गुणा और भाग का। अगर फिजिकल क्वांटिटी के बीच में इनटू है, गुणा है या डिवीजन है, भाग है, तो हम क्या करते हैं, ऐड अब भी करेंगे लेकिन फ्रैक्शनल एरर को ऐड करते हैं या परसेंटेज एरर को ऐड करते हैं। इनको हमेशा ऐड करेंगे, ऐड करना ही है, बस अलग-अलग क्वांटिटी को, अलग-अलग एरर को हम लोग ऐड करते हैं। प्लस और माइनस में हम लोग मीन एब्सोल्यूट एरर को ऐड करते हैं और डिवीजन और इनटू के केस में हम लोग फ्रैक्शनल एरर को, जैसा क्वेश्चन पूछा जाए, या परसेंटेज एरर को हमेशा ऐड किया जाता है। ऐड हमेशा करेंगे, कंबाइन हमेशा करेंगे। हेडिंग का नाम है कॉम्बिनेशन ऑफ एरर, कंबाइन ही करना है, लेकिन अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग टाइप के एरर को कंबाइन करना है। प्लस या माइनस के सिचुएशन में मीन एब्सोल्यूट वैल्यू को और इनटू और डिवीजन के केस में फ्रैक्शनल एरर को या परसेंटेज एरर को आप हमेशा सम करिएगा। मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर आपके पास, जैसे जानते हो कि वेलोसिटी इक्वल टू होता है डिस्टेंस बट अपॉन टाइम, ठीक, तो अगर वेलोसिटी का आपको एरर लिखना है तो आपने वेलोसिटी प्राप्त किया है डिवीजन के बाद, इन दोनों फिजिकल क्वांटिटी के डिवीजन के बाद, तो इन दोनों का कौन सा एरर, इन दोनों का फ्रैक्शनल एरर या परसेंटेज एरर ऐड करेंगे, यानी कि delta V by V is equal to delta T by D और plus delta T by D. D का फ्रैक्शनल एरर, टी का फ्रैक्शनल एरर ऐड हुआ है, तब आपको मिल गया है वी का फ्रैक्शनल एरर। और अगर परसेंटेज में आपको रिप्रेजेंट करना है तो आप 100 से मल्टीप्लाई कर दोगे, delta D by D plus delta T by T into hundred percent, ठीक। ऐसे ही मान लो आप एरिया कैलकुलेट कर रहे हो ए इंटू बी, तो ए में जो एरर होगा, चूंकि ये इंटू के बाद आया हुआ, मल्टीप्लिकेशन के बाद आया हुआ है, इसलिए हम या तो परसेंटेज एरर को ऐड करेंगे या फ्रैक्शनल एरर को ऐड करेंगे। तो fractional error in area equal to हो जाएगा fractional error in A plus fractional error in B, ठीक। मान लो आपके पास क्यूब हो, ठीक, तो मिटाने से पहले एक बार जल्दी से रिवाइज कर लो फिर से कि अगर आप किसी फिजिकल क्वांटिटी के बीच में प्लस या माइनस करते हो तो एरर, कौन सा एरर ऐड होगा, वो एरर है मीन एब्सोल्यूट एरर। और अगर आप इनटू या डिवीजन करते हो तो आप परसेंटेज एरर को ऐड करोगे या फ्रैक्शनल एरर को ऐड करोगे, डिपेंड करता है कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। अगर आपसे पूछा गया है एरर एब्सोल्यूट, सॉरी एरर आपसे पूछा गया है फ्रैक्शनल एरर, तो आप फ्रैक्शनल एरर ऐड करना। अगर आपसे परसेंटेज एरर पूछा गया तो आप परसेंटेज एरर को ऐड कर देना। ठीक, तो इसे हम मिटा रहे हैं। थोड़ा सा आपसे ये बात कर रहे थे कि ऐसा भी हो सकता है कि आपसे क्यूब का, ठीक, वॉल्यूम का परसेंटेज एरर पूछे। क्यों क्यूब के पीछे हम पड़े हुए हैं, उसके पीछे एक रीजन है। मान लो वॉल्यूम है ए क्यूब, जिसका फार्मूला आपको पता ही है। अगर हम इसमें फ्रैक्शनल एरर कैलकुलेट करना चाहें तो पहले ये पता करो कि ये जो वॉल्यूम है वो किस फिजिकल ऑपरेशन के बाद, क्वांटिटी तो ए है, लेंथ है, किस मैथमेटिकल ऑपरेशन के बाद वॉल्यूम मिला हुआ है। तो आप कह सकते हो कि ये जो वॉल्यूम मिला है साइड का तीन बार मल्टीप्लिकेशन के बाद मिला हुआ है। और रूल क्या है कि अगर हम वॉल्यूम में फ्रैक्शनल एरर निकालें तो इन तीनों का हमको फ्रैक्शनल एरर ही तो ऐड करना होगा। परसेंटेज पूछा जाएगा तो परसेंटेज एरर ऐड करेंगे। क्या शॉर्ट में हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, three times fractional error of A हो जाएगा ना? तो अगर हो जा रहा है तो क्यों ना एक रूल बना लें। रूल ये है कि अगर किसी फिजिकल क्वांटिटी का पावर है तो उस पावर का उसके परसेंटेज एरर में या उस पावर का उसके फ्रैक्शनल एरर में मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, नहीं समझे फिर से देखो। मान लेते हैं कि आपके पास कोई फिजिकल क्वांटिटी है, ये तो आप पढ़े होंगे, H equal to I square R T by four point two calorie. ठीक, आपको H का एब्सोल्यूट एरर निकालना है, H का मान लो परसेंटेज एरर निकालना है। ठीक है, तो H का जो परसेंटेज एरर निकालना है उसमें कौन कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है जो मेजरेबल है, जिसे हम मेजर कर सकते हैं। करंट I को मेजर कर सकते हैं, रेजिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं, टाइम को मेजर कर सकते हैं, लेकिन हम 4.2 को मेजर नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये कांस्टेंट क्वांटिटी है, ये नॉन मेजरेबल है, इसका मेजरमेंट नहीं किया जा सकता। ठीक, तो जिसका मेजरमेंट नहीं किया जा सकता वहां पर एरर भी नहीं होगा, तो इसके अंदर कोई एरर नहीं होगा। एरर आई में हो सकता है क्योंकि ये मेजरेबल है, एरर are में हो सकता है, एरर टी में हो सकता है। तो जो एच क्वांटिटी मिली है वो तीनों के प्रोडक्ट से मिली है ना, तो टोटल एच में जो परसेंटेज एरर होगा वो अगर लिखना चाहें तो हम इस तरह से लिखेंगे, एच का परसेंटेज एरर इक्वल टू, जब परसेंटेज पूछा है तो परसेंटेज एरर को ऐड कर देंगे, और जब आपसे फ्रैक्शनल एरर पूछेगा तो फ्रैक्शनल एरर को ऐड करेंगे। लेकिन फ्रैक्शनल एरर या परसेंटेज एरर कब ऐड करते हैं? जब मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन होता है तब। यहां मल्टीप्लिकेशन था, ऐड हो गया। यहां पर भी मल्टीप्लिकेशन है क्योंकि 4.2 तो नॉन मेजरेबल है, उसे मेजर भी नहीं करते हैं, इसलिए वहां पर गलती नहीं होगा। तो जो मेजर करेंगे उसके बीच में इनटू का साइन है, तो इनके जो परसेंटेज एरर है उनको हम ऐड कर लेंगे। ये हो गया करंट में, ठीक। और चूंकि परसेंटेज है इसलिए 100%, अलग अलग आप 100 से मल्टीप्लाई करो, एक साथ मल्टीप्लाई करो, आपकी इच्छा, तो एक साथ ही मल्टीप्लाई कर ले। डेल्टा आर बाई आर और डेल्टा टी बाई टी। हम आपसे ये समझा रहे थे कि यहां पर रूल क्या मिला है। रूल ये मिला है कि अगर किसी फिजिकल क्वांटिटी का पावर है तो उसके परसेंटेज एरर में या उसके फ्रैक्शनल एरर में उस पावर से आप मल्टीप्लाई कर दो, तो यहां पर आई स्क्वायर है, आप 2 से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक। और एक एग्जांपल देख लीजिए। मान लेते हैं कि आपके पास एक फिजिकल क्वांटिटी है y, जिसे हम मेजर करते हैं A square B cube C by under root D E to the power minus three. Minus three तो यहां लिखना नहीं है आपको, वो ऊपर भी जा सकता है। ऐसे मान लो E to the power five by two लिख दिए, ठीक। और आप ए भी मेजर करते हो, बी भी का भी मेजरमेंट कर सकते हो, सी डी ई सभी फिजिकल क्वांटिटीज का मेजरमेंट कर सकते हो। तो वाई में कुल कितना एरर होगा, ठीक, ये कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, कुल कितना परसेंटेज एरर होगा, इसके लिए फार्मूला कैसे लिखेंगे। तो हम परसेंटेज एरर की बात कर रहे हैं, तो जो यहां पर देखना हम 100 से मल्टीप्लाई नहीं किए हैं, 100 से मल्टीप्लाई कर लेना। तो y का परसेंटेज एरर, ये जो y है वो मल्टीप्लिकेशन के बाद मिला है ना, और डिवीजन के बाद, तो चाहे मल्टीप्लिकेशन हो या डिवीजन हो, फ्रैक्शनल एरर या परसेंटेज एरर हम हमेशा ऐड करते हैं, एरर हमेशा ऐड करते हैं, लेकिन मल्टीप्लिकेशन में और डिवीजन के केस में हम कौन से एरर को ऐड करते हैं उसको याद रखिए, वो है फ्रैक्शनल एरर और परसेंटेज एरर, ठीक। तो यहां पर हम ए के, चूंकि परसेंट की बात कर रहे हैं, तो ए के परसेंटेज एरर को, बी के परसेंटेज एरर को, सी के परसेंटेज एरर को, डी के परसेंटेज एरर को और ई के परसेंटेज एरर को ऐड करेंगे, ठीक है। और यहां पर रूल क्या मिला था, परसेंटेज एरर है तो 100 से मल्टीप्लाई कर दे, नहीं तो भूल जाएंगे हम। वहां पर रूल ये मिला था कि अगर पावर है तो पावर का मल्टीप्लाई कर दो। यहां देखो ए का पावर 2 है तो एरर में मल्टीप्लाई करो, 3 में मल्टीप्लाई करो, बी का पावर 3 है, सी का कोई पावर नहीं, अंडर रूट भी तो पावर होता है, आपको पढ़ाया गया होगा, आप जानते हो, इतना तो आप जानकारी हो, रखते ही हो कि अंडर रूट का मतलब पावर वन बाई टू, तो यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे one by two, E to the power five by two है तो यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव बाई टू।
तो इस तरह से हमको ये उम्मीद है कि आपको वो जो चार रूल समझाए गए थे, प्लस में, माइनस में, गुणा में और भाग में, इंटू और डिवीजन में, वो चार रूल आपको समझ में आ गए होंगे कि प्लस माइनस में डेल्टा एक्स बार को हमेशा ऐड किया जाता है, इंटू और डिवीजन के केस में फ्रैक्शनल एरर या परसेंटेज एरर को हमेशा ऐड किया जाता है, एरर्स हमेशा एडिटिव नेचर की होती हैं। ठीक, तो इस तरह से आपके सामने चारों ऑपरेशन में होने वाले एरर को कैसे कैलकुलेट करेंगे ये आपके सामने है। ठीक, आपको समझ में भी आया होगा, याद करना बहुत आसान है। कॉम्बिनेशन ऑफ एरर है तो एरर को कंबाइन करेंगे, बस ये ध्यान में रखना है कब कौन से एरर को कंबाइन करते हैं। ठीक है, अच्छा बच्चों यहां पर जरा ध्यान से देखना, अगर मान लेते हैं कि आपसे कोई पूछ ले कि y के मेजरमेंट में होने वाली एरर को कम करना है तो इन पांच फिजिकल क्वांटिटी में से किसको हम अच्छे ढंग से नापें, बहुत ही ध्यान से नापें, या किसके में हम एरर कम करें जिससे y में होने वाला एरर कम हो जाए। तो आप जानते हो कि एरर में हमेशा पावर का मल्टीप्लाई करते हैं ना, तो ज्यादा पावर अगर होगा तो मल्टीप्लिकेशन उस पावर को इंक्रीज कर देगा, उतने टाइम्स बढ़ा देगा। आप किसी क्वांटिटी में एक की गलती करो और उसका पावर पांच हो तो वो फाइव टाइम्स हो जाएगा। तो अगर आपको एरर कम करना है फिजिकल क्वांटिटी में तो उस फिजिकल क्वांटिटी का मेजरमेंट बहुत ही ध्यान से करना जिसका पावर ज़्यादा हो। यहाँ पर ए का पावर टू है, बी का पावर थ्री है, सी का पावर वन है, डी का पावर हाफ है, ई का पावर टू पॉइंट फाइव है, यानी कि फाइव बाई टू है। सबसे ज़्यादा पावर बी का है, यानी कि बी को मेजर करते समय हमको ध्यान देना होगा। अगर हम बी का मेजरमेंट ठीक से कर दें तो वाई का जो एरर है वो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। ठीक, तो ये सारा चीज आपका हो गया एरर, कॉम्बिनेशन ऑफ एरर। अब चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो के सेकंड पार्ट में इन पर आधारित बहुत सारे क्वेश्चन। ठीक है, इतने आसान आसान क्वेश्चन है, कुछ तो आपके कंपटीशन में भी आए हुए हैं, उनको देखा जाए। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करिए वीडियो का सेकंड पार्ट, लेकिन उससे पहले रूल को फाइनली सुन लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। प्लस और माइनस में डेल्टा एक्स बार को ऐड करते हैं, इंटू और डिवीजन में फ्रैक्शनल एरर और परसेंटेज एरर को हमेशा ऐड करते हैं, एरर हमेशा ऐड होती है। ठीक है, जल्दी से एग्जाम्पल को नोट कर लीजिए, उसके बाद बात करते हैं वीडियो के सेकंड पार्ट में, जहां पर हम लोग ये पढ़ेंगे कि कैलकुलेशन कैसे करते हैं एरर्स का। ठीक बच्चों, कॉन्सेप्ट को अच्छे ढंग से समझने के लिए चलिए कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम देखते हैं। मेरे पास एक छोटा सा क्वेश्चन है कि टाइम मेजर किया गया है 5.0 प्लस माइनस पॉइंट सिक्स और डिस्टेंस मेजर किया गया है 40.0 प्लस माइनस पॉइंट फोर।
तो स्पीड के मेजरमेंट में कितना एरर होगा और उसमें कितना परसेंटेज एरर होगा, दोनों चलो कैलकुलेट किया जाए। तो पहले चलो स्पीड को कैलकुलेट करते हैं कि स्पीड कितना होगा। तो आप सब लोग जानते हो कि स्पीड होता है डिस्टेंस बाय टाइम। डिस्टेंस हम लोगों के पास है 40.0, टाइम है 5.0। आप पॉइंट हटाओगे 400 बाई 50 हो जाएगा, कैलकुलेट करोगे हो जाएगा 8 मीटर पर सेकेंड। लेकिन डिस्टेंस और टाइम के मेजरमेंट में चूंकि एरर है इसलिए स्पीड के इस कैलकुलेशन में भी एरर होगा। उसे कैसे कैलकुलेट करेंगे? स्पीड जो क्वांटिटी है वो आई है डिवीजन के बाद, तो हमने आपको समझाया है कि डिवीजन या मल्टीप्लिकेशन के बाद यदि कोई क्वांटिटी मिलती है तो उसका परसेंटेज एरर इन सब के फ्रैक्शनल एरर या परसेंटेज एरर के सम के इक्वल होता है। तो इनका चलो सबसे पहले कैलकुलेट करते हैं कितना फ्रैक्शनल एरर होगा। तो सबका फ्रैक्शनल एरर ऐड कर दिया जाए, plus delta T by T, यहाँ पर एस, देयरफॉर डेल्टा एस यानी कि मेजरमेंट जो एस का किया गया है उसमें कितना एब्सोल्यूट एरर होगा वो हो जाएगा delta D by D plus delta T by T into S. Value रखें डेल्टा डी, डेल्टा डी है point four by forty point zero plus time है point six by five point zero और एस की वैल्यू कैलकुलेट करी गई है 8। पॉइंट हटा लेना, 4 बाई हो जाएगा 400 प्लस 6 बाई हो जाएगा 50 इंटू हो जाएगा 8। कुछ कैंसिल होने वाला होगा कैंसिल करिएगा, एलसीएम लीजिएगा, वो सब आप सब लोग जानते हो क्या क्या करना होता है। तो अगर हम इसे सॉल्व करें तो हो जाएगा one by hundred plus three by twenty five into eight, hundred हो गया LCM, one plus twelve into eight यानी कि thirteen by hundred into eight. Hundred से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा वन पॉइंट जीरो फोर। ठीक, ये आ गया स्पीड के कैलकुलेशन में या स्पीड के मेजरमेंट में होने वाला एब्सोल्यूट एरर। अब इस कैलकुलेशन के बाद उसे आप रिप्रेजेंट कैसे करोगे, आप अपने आंसर को कैसे लिखोगे, तो उसके लिखने का ढंग क्या है वो भी हमने आपको बताया कि आप पहले जिस फिजिकल क्वांटिटी को कैलकुलेट करे हो वो लिखोगे, फिर प्लस माइनस उसका एब्सोल्यूट एरर। तो यहाँ पर s की वैल्यू आई है 8 प्लस माइनस, अब डेल्टा एस को देखो, एरर को देखो, एरर या जो भी आपने मेजरमेंट किया है वो पॉइंट के बाद एक नंबर तक किया हुआ है, तो आप अपने कैलकुलेशन को भी पॉइंट के बाद एक ही नंबर तक रखोगे, यानी कि होगा 1.0। चूंकि ये 5 से कम है इसलिए आप जब नियरेस्ट लोगे इसका राउंड ऑफ करोगे तो यहाँ कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो 1.0 ही होगा। तो हम लोग लिखेंगे 8 प्लस माइनस 1.0 और इसका यूनिट क्या होगा, मीटर पर सेकेंड। अब अगर परसेंटेज एरर निकालना है स्पीड में तो परसेंटेज एरर हो जाएगा delta S by S into hundred percent. Delta S की वैल्यू है 1.0, एस की वैल्यू है 8, 100%, आप पॉइंट हटाओगे वन बाई एट्टी होगा, कैंसिल हो जाएगा, टेन बाई एट डिवाइड कर दो तो टेन बाई एट यानी कि 1.25%। ठीक, ये हो गया इसमें होने वाला एरर। अब फिर से वही चीज, चूंकि हम लोग कैलकुलेशन पॉइंट के 1 नंबर तक कर रहे हैं इसलिए एरर भी पॉइंट के 1 ही नंबर तक लिखेंगे, तो हो जाएगा 1.3%। तो ये तो लिखने का ढंग हो गया। कैलकुलेशन के बाद आप रिजल्ट कैसे लिखोगे, x plus minus delta x, और परसेंटेज एरर पूछा तो ये हो गया स्पीड में होने वाला परसेंटेज एरर 1.3% का। ठीक है, नोट करिए इसे। क्वेश्चन ये था कि टाइम के मेजरमेंट में ये एरर है, डिस्टेंस का मेजरमेंट ये किया गया, तो स्पीड के मेजरमेंट को लिखो कि उसके कैलकुलेशन के बाद क्या वैल्यू आएगी उसे लिखो और उसमें होने वाले परसेंटेज एरर को लिखो। ठीक, अगला क्वेश्चन देखो बच्चों, एक और क्वेश्चन देखो। एक आपके पास आयताकार फील्ड है जिसका लेंथ मेजर किया गया 120 प्लस माइनस 2 मीटर और जिसका ब्रेथ यानी कि चौड़ाई मेजर किया गया 100 प्लस माइनस 5 मीटर। तो कह रहा है कि एरिया का मेजरमेंट करो कितना होगा। ठीक, आपको एरिया फाइंड आउट करना है, परसेंटेज एरर इसमें नहीं कैलकुलेट करना, केवल एरिया कैलकुलेट करना है। तो एरिया इक्वल टू होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, लेंथ है 120, ब्रेथ है 100, हो जाएगा ट्वेल्व वन टू थ्री यानी कि one point two into ten to the power four metre square. ठीक, अब चूंकि लेंथ और ब्रेथ में एरर है तो निश्चित है उसके से जो एरिया हम लोग फाइंड आउट करेंगे उसमें भी एरर होगा। कैसे निकालोगे आप? Delta A by A equal to delta L by L plus delta B by B. Delta A equal to हो जाएगा delta L by L plus delta B by B into A. तो एरिया में होने वाला जो एब्सोल्यूट एरर है उसकी value delta A equal to हो जाएगा डेल्टा एल, लेंथ में होने वाला एरर है two by hundred twenty plus five by one hundred into area हो जाएगा one point two into ten to the power four. Solve कर लिया जाए, delta A equal to one by sixty plus one by twenty into one point two into ten to the power four, LCM हो जाएगा sixty, one plus three, one point two into ten to the power four हो गया four by sixty, one point two into ten to the power four. एक पॉइंट हटा लो तो हटा लोगे तो नीचे हो जाएगा एक zero, twelve into ten to the power four, यानी कि टू बाई ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव से टू में डिवीजन कर लिया जाए, हो जाएगा point zero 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 point zero eight into ten to the power four. ठीक, यानी कि एरर आ रहा है कितने का, जीरो एट जीरो जीरो, पॉइंट को फोर नंबर पीछे ले जाए तो ये माइनस हो जाएगा, यानी कि एट हंड्रेड मीटर स्क्वायर का एरर है। और जो क्वांटिटी मेजर करी गई है उसमें मेजरमेंट के बाद आया है one point two into ten to power four, यानी कि ट्वेल्व थाउजेंड। तो रिजल्ट आप कैसे लिखोगे, A plus minus delta A equal to twelve thousand plus minus eight hundred metre square. तो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि अगर थोड़ा सा एरर किया जा रहा है तो जो भी हम कैलकुलेशन करेंगे उन एरर के बाद उसमें मेजर इफेक्ट होगा, ज़्यादा एरर हो जाएगा। इसी को कहते हैं प्रोपेगेशन ऑफ एरर। छोटी-छोटी गलतियां जो होती हैं प्रोपेगेट होकर के चल करके मेरे रिजल्ट को इफेक्ट करती हैं, रिजल्ट को प्रभावित करती हैं। ठीक, तो ये भी क्वेश्चन अच्छा सा था, नोट करिएगा इसे। फिर अगला क्वेश्चन देखा जाए, तो बच्चों एक क्वेश्चन और देखो कि अगर कोई स्फेयर है, कोई गोला है, उसके रेडियस को हम लोग मेजर करते हैं और उसके मेजरमेंट के पश्चात उसकी वैल्यू आई है 5.3 प्लस माइनस पॉइंट वन सेंटीमीटर। जो रेडियस आया है वो है 5.3 प्लस माइनस पॉइंट वन सेंटीमीटर। तो उसके वॉल्यूम में कितने परसेंट का एरर होगा? अब की बार परसेंटेज एरर पूछा है। रेडियस के मेजरमेंट किया गया, 5.3 एग्जैक्ट वैल्यू आया, जिसमें plus minus, plus minus point one उसका एब्सोल्यूट एरर आ गया, तो वॉल्यूम में कितने परसेंट का एरर होगा? स्फेयर है, ठीक। आप जानते हो कि स्फेयर का जो वॉल्यूम होता है वो रेडियस पर डिपेंड करता है, तो रेडियस में अगर एरर हुआ है तो वॉल्यूम में भी एरर होगा। उसे कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो उसको कैलकुलेट करने के लिए फार्मूला यूज करेंगे, four by three pi r cube. Therefore यहाँ पर परसेंटेज एरर पूछ रहा है, इसलिए हम डायरेक्ट परसेंटेज एरर ऐड कर देंगे। तो percentage error in volume is equal to हो जाएगा परसेंटेज एरर इन रेडियस, और चूंकि पावर थ्री है तो थ्री से हम लोग कर देंगे मल्टीप्लीकेशन, ठीक। अब परसेंटेज एरर ऑफ रेडियस चलो पहले ही कैलकुलेट कर लें, कितना परसेंट का एरर होगा, delta R by R into hundred percent is equal to हो जाएगा point one by five point three into hundred percent. Point हटा लो, one by fifty three, one से मल्टीप्लाई कर दोगे हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, यानी कि फिफ्टी थ्री से हंड्रेड में डिवाइड कर दिया जाए, seven nine minus five four point zero eight six बचा सिक्स, सिक्स में से two four zero eight, one point eight eight percent. लेकिन यहाँ जो एरर है वो पॉइंट के वन नंबर तक मेजरमेंट कर रहे हैं, इसलिए जो हम लोग परसेंटेज एरर भी लिखेंगे वो भी पॉइंट के एक नंबर तक लिखेंगे, तो इसका नियरेस्ट वैल्यू हो जाएगा वन पॉइंट नाइन परसेंट। तो वॉल्यूम में कितने परसेंट का एरर हो जाएगा, वन पॉइंट नाइन परसेंट। ये तो कैलकुलेशन के बाद मिला, मल्टीप्लाई कर लो, नाइन थ्री जा हो गया twenty seven, to fifty seven, यानी कि फाइव पॉइंट सेवन परसेंट का एरर हो जाएगा वॉल्यूम में, ठीक। ये बात जरूर ध्यान में रखिएगा कि जितने नंबर तक एक्सप्रेस किया गया है पॉइंट के बाद आपका आंसर उतने ही नंबर तक होना चाहिए।
बच्चों मान लेते हैं इस क्वेश्चन में आपसे ये कहा कि आर की वैल्यू दे करके वॉल्यूम पूछा। अब अगर क्वेश्चन कुछ इस तरह से कह दे कि कोई स्फीयर है, कोई गोला है जिसके रेडियस के मेजरमेंट में टू परसेंट का एरर हो रहा है, तो उसके वॉल्यूम के मेजरमेंट में कितने परसेंट का एरर हो रहा है होगा, यानी कि percentage error in R, radius दिया है टू परसेंट, तो आपको percentage error in volume calculate करना है। तो वॉल्यूम के स्फीयर का formula four by three pi r cube, short में लिख दे रहे हैं percentage error in volume is equal to percentage error in radius, और मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री से पावर थ्री है, यानी कि हो जाएगा टोटल सिक्स परसेंट का एरर। ठीक, आसान आसान सा क्वेश्चन है। मान लीजिए आपसे ये कहे कि percentage error in volume of sphere is equal to six percent, तो उसके सरफेस एरिया में कितने परसेंट का एरर होगा। ठीक, तो आप जानते होंगे कि सरफेस एरिया जैसे वॉल्यूम रेडियस पर डिपेंड करता है, वैसे सरफेस एरिया भी रेडियस पर डिपेंड करता है। तो सबसे पहले ये कैलकुलेट करो कि रेडियस में कितने में परसेंट का एरर होगा। तो आप जान रहे हो कि वॉल्यूम इक्वल टू होगा four by three pi r cube, volume का percentage error is equal to four by three pi constant है, थ्री इंटू रेडियस का परसेंटेज एरर, वॉल्यूम का परसेंटेज एरर है six percent, three into R percent, therefore R percent is equal to हो जाएगा टू परसेंट। रेडियस का परसेंटेज एरर आ गया, लेकिन हमको रेडियस नहीं कैलकुलेट करना, हमको सरफेस एरिया कैलकुलेट करना है। तो आप जानते हो स्फीयर का सरफेस एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर, इसलिए सरफेस एरिया में परसेंटेज एरर हो जाएगा रेडियस के परसेंटेज एरर का ट्वाइस, रेडियस का परसेंटेज एरर है टू, टू का टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो एरिया, सरफेस एरिया में जो परसेंटेज एरर हो जाएगा वो होगा फोर परसेंट का। ठीक, तो ये जो क्वेश्चन था इसमें परसेंटेज एरर नहीं दिया था, यहाँ पर परसेंटेज एरर दे करके आपसे वॉल्यूम पूछा है, परसेंटेज एरर दे करके आपसे एरिया में यानी कि सरफेस एरिया में एरर पूछा हुआ है। ठीक, ये सब आसान आसान से क्वेश्चन है, आप इन्हें समझिएगा और अपने टेक्स्ट बुक से जो भी क्वेश्चन इस टाइप के होंगे उनको करने की कोशिश करिएगा। मान लेते हैं बच्चों आपसे कुछ इस तरह का क्वेश्चन पूछे कि आप एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हो जी की वैल्यू मेजर करने के लिए, यानी कि टाइम पीरियड की सहायता से, और आपने लेंथ को मेजर किया, उसमें एरर आया टू परसेंट, आपने टाइम पीरियड का मेजरमेंट किया, उसमें एरर आया वन परसेंट का, तो जी की वैल्यू में होने वाले परसेंटेज एरर को कैलकुलेट करो। ठीक है, ये आपको कैलकुलेट करना है। तो आप जानते हो कि टाइम पीरियड का जो फार्मूला होता है वो होता है T equal to two pi under root L by G, square कर लो, four pi square L by G, therefore G equal to four pi square L by T square. अब जी में जो एरर होगा, चूंकि परसेंटेज एरर है, यहाँ पर डिवीजन यूज किया गया है, तो सभी परसेंटेज एरर को हम लोग ऐड कर लेंगे। एल परसेंटेज, टी का परसेंटेज एरर और उसमें टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। एल का परसेंटेज एरर है टू परसेंट, टी का परसेंटेज एरर है वन परसेंट, यानी कि टोटल हो जाएगा फोर परसेंट। आप ये भी सोच सकते हो कि जी तो एक कांस्टेंट क्वांटिटी है जिसकी वैल्यू फिक्स है, और अभी हमने कहा कि कांस्टेंट क्वांटिटी जैसे पाई कांस्टेंट है, नंबर कांस्टेंट है, कांस्टेंट क्वांटिटी में एरर नहीं होता है। तो हमने आपको ये भी तो बताया है कि जो फिजिकल क्वांटिटी मेजर करी जाती है, जिसका मेजरमेंट होता है, एरर वहां होता है। तो चूंकि यहाँ पर जी को मेजर किया गया है इसलिए एरर है। अगर हम जी का मेजरमेंट नहीं करते तो एरर नहीं होता। ठीक, एक क्वेश्चन और देखिए, मान लेते हैं आपसे ये कहे कि मास के मेजरमेंट में टू परसेंट का एरर, ठीक, और ये जो मास है एक रेक्टेंगल टेबल पर रखा गया है, एक टेबल है आयताकार, इसके ऊपर रख दिया गया है एक मास, इसके लेंथ के मेजरमेंट में टू परसेंट का एरर और इसके ब्रेथ के मेजरमेंट में वन परसेंट का एरर है, तो प्रेशर के मेजरमेंट में कितने परसेंट का एरर होगा? मास के नापने में दो प्रतिशत की त्रुटि, लंबाई मेज की नापने में दो परसेंट की त्रुटि, चौड़ाई नापने में एक परसेंट की त्रुटि, तो दाब नापने में कितने परसेंट की त्रुटि होगी? तो आप प्रेशर का फार्मूला जानते ही होंगे, एफ बाई ए, एफ की जगह पर हम लोग लिख सकते हैं एम जी। चूंकि हमारा जो मेज है वो आयताकार है, रेक्टेंगुलर शेप का है, तो एरिया हम लोग मेजर करेंगे लेंथ इंटू ब्रेथ से। पी का परसेंटेज एरर इक्वल टू हो जाएगा मास का परसेंटेज एरर प्लस लेंथ का परसेंटेज एरर प्लस ब्रेथ का परसेंटेज एरर। अब यहां पर हम जी का परसेंटेज एरर नहीं कंसीडर करे हैं। क्यों नहीं कंसीडर किए हैं? क्योंकि जी को मेजर नहीं किया गया है, ठीक। और इसमें जी का परसेंटेज एरर हम लोग कैलकुलेट किए हैं क्योंकि यहाँ जी का मेजरमेंट किया गया है एक्सपेरिमेंट के बाद, ठीक। तो आप इन दोनों क्वेश्चनों से ये समझ सकते हो कि कब हम किसी फिजिकल क्वांटिटी का परसेंटेज एरर कैलकुलेट करते हैं और कब हम नहीं कैलकुलेट करते हैं। अगर वो फिजिकल क्वांटिटी कांस्टेंट है तो चलो ठीक है, लेकिन अगर उस फिजिकल क्वांटिटी जो कांस्टेंट है उसका हम मेजरमेंट करेंगे तो जब भी मेजरमेंट करेंगे साइंस ये कहता है वहां पर एरर होगा। ठीक, तो जी का चूंकि यहां पर कैलकुलेशन किया गया है तो एरर है, यहां जी को मेजर नहीं किया गया है इसलिए यहां पर एरर नहीं होगा। तो बाकी का काम आसान है, M two percent, L two percent, breadth हो गया वन परसेंट का, टोटल एरर हो गया फाइव परसेंट का। लेकिन मान लो मास वही है जिसमें दो परसेंट का एरर आए और अब की बार हमारा जो मेज है वो रेक्टेंगल ना हो करके सर्कुलर शेप का है, तो इसके रेडियस के मेजरमेंट में मान लो की बार डायमीटर ही मेजर कर दिया गया, डायमीटर के मेजरमेंट में भी टू परसेंट का एरर है, तो इसके ऊपर अगर हम मास रख दे रहे हैं तो प्रेशर में कितने परसेंट का एरर होगा। सेम वही है लेकिन मेज का शेप बदल गया है, तो फार्मूला भी वही लगेगा, एफ बाई ए, एफ हो जाएगा एम जी एरिया, लेकिन अब हम लोग लेंथ इंटू ब्रेथ नहीं लगाएंगे, पाई आर स्क्वायर लगाएंगे। यहाँ पर हम जी नहीं मेजर कर रहे हैं, यहाँ पर पाई का मेजरमेंट नहीं हो रहा है, केवल यम और आर का मेजरमेंट हो रहा है। लेकिन हम आर कहाँ मेजर कर रहे हैं, हम तो डायमीटर डी मेजर कर रहे हैं ना, तो फार्मूले में आर की जगह पर डी ले आओ। आप आर और डी का भी रेशियो जानते होंगे क्या होता है, एम जी बाई पाई, और रेडियस जो होता है वो डायमीटर का हाफ होता है, तो हो जाएगा एम जी टू का स्क्वायर फोर ऊपर चला जाएगा बाई पाई डी स्क्वायर। इसलिए पी में जो परसेंटेज एरर होगा वो मास का percentage error plus two times of diameter के परसेंटेज एरर के इक्वल हो जाएगा। मास का परसेंटेज एरर है टू परसेंट, डायमीटर का परसेंटेज एरर है वो भी टू ही परसेंट है, तो टोटल हो जाएगा four plus two six percent का परसेंटेज एरर आपको मिल जाएगा। ठीक, तो ये कुछ छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं जो आप सबके बुक में हैं, ठीक है, देखिएगा और इस तरह के सवालों को जैसा कि बार-बार बोल रहे हैं उसे करिएगा तो आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा कि आपने कुछ सीखा है, कुछ किया है। ठीक है, अगला चलिए क्वेश्चन देखते हैं। बच्चों, आपने कॉन्सेप्ट क्लास टेन में पढ़ा होगा कि जब आप किसी वायर को गर्म करते हो तो वो हीट इफेक्ट छोड़ता है, ठीक है, उससे हीट निकलता है, जिसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं एक फार्मूले से, अभी लिखेंगे उस फार्मूले से, और उस हीट, हीट में कितने परसेंट का एरर होगा ये हमको कैलकुलेट करना है। अगर करंट के मेजरमेंट में थ्री परसेंट का एरर है, रेजिस्टेंस के मेजरमेंट में फोर परसेंट का एरर है और टाइम के मेजरमेंट में सिक्स परसेंट का एरर है। बच्चों, इसका फार्मूला आपको पता होना चाहिए। ये फार्मूला होता है I square R T by four point two और कैलोरी। अगर फोर पॉइंट टू यूज ना करो तो हो जाएगा जूल।
तो एच का परसेंटेज एरर किसके इक्वल होगा? आई के परसेंटेज एरर का ट्वाइस हो जाएगा, आर का परसेंटेज एरर प्लस टी का परसेंटेज एरर, लेकिन 4.2 नॉन मेजरेबल क्वांटिटी है इसलिए इसमें कोई भी एरर हम लोग नहीं करेंगे। ठीक, तो करंट के मेजरमेंट में 3% का एरर है तो थ्री टू जा हो गया 6%, आर के मेजरमेंट में 4% का एरर है, टाइम के मेजरमेंट में 6% का एरर है, तो टोटल हो गया टेन सिक्स सिक्सटीन। टोटल ही कैलकुलेशन में 16% का एरर हो जाएगा। ठीक, ये छोटा सा क्वेश्चन है। मान लेते हैं एक क्वेश्चन और, आपने मेजर किया है क्वांटिटी ए जिसके मेजरमेंट में 2% का एरर, एक क्वांटिटी है बी जिसके मेजरमेंट में 3% का एरर, सी 1% का एरर, डी 2% का एरर, तो वाई के कैलकुलेशन में कितने परसेंट का एरर होगा अगर वाई इस फार्मूले से एक्सप्रेस किया जाए। ठीक है, तो आप देखो वाई के मेजरमेंट में जो एरर होगा वो इन सब के एरर्स के सम के इक्वल होगा, और कौन सी एरर के, परसेंटेज एरर या फ्रैक्शनल एरर के सम के इक्वल होगा, क्योंकि इनटू और डिवीजन है। तो y का percentage error is equal to हो जाएगा a का percentage error into two, b का परसेंटेज एरर इंटू थ्री, c का परसेंटेज एरर इंटू c का पावर वन है तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन d का पावर कितना है, अंडर रूट का मतलब वन बाई टू। ठीक, तो a का परसेंटेज एरर टू है तो two into two percent, B का परसेंटेज एरर थ्री है तो two into three percent, C का परसेंटेज एरर है वन परसेंट और डी का परसेंटेज एरर है टू परसेंट। तो टोटल हो गया four percent plus six percent plus one percent plus one percent, तो टेन वन और वन और ऐड हो गया, यानी कि टोटल ट्वेल्व परसेंट का एरर हो जाएगा वाई में। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन में आपसे ये पूछ ले कि ए बी सी डी जो चार क्वांटिटी है जिसको मेजर किया गया है, इसमें किसको बहुत ही प्रिसाइजली मापा जाए, बहुत ही ठीक ढंग से नापा जाए जिससे वाई में होने वाला ये एरर कम हो जाए, तो आप किस फिजिकल क्वांटिटी को अच्छे ढंग से नापोगे। इसको भी हमने आपको इसी वीडियो में समझाया है कि जिसका पावर ज़्यादा होता है उसे हम बहुत प्रिसाइजली नापते हैं, उसे हम बहुत ही ध्यान से नापते हैं, क्योंकि अगर वहां एरर होगा तो उसका थ्री टाइम्स, जैसे इसमें थ्री टाइम्स हो जाएगा, तो जिसका पावर ज़्यादा होगा उससे आप बड़े ध्यान से नापोगे। तो किसको प्रिसाइजली नापा जाए जिससे वाई में एरर कम हो, वो है बी, क्योंकि बी का पावर है थ्री। तो बी को अगर हम अच्छे ढंग से मेजर करते हैं तो वाई में होने वाले इस मेजरमेंट में जो एरर है उसे हम कंट्रोल कर सकते हैं, उसे हम कम कर सकते हैं। ठीक, लेकिन बच्चों एक समस्या आएगी, जो भी हमने आपको एग्जाम्पल दिया है उस एग्जाम्पल में आपने देखा होगा कि प्लस माइनस, इंटू और डिवीजन, इन चार क्वांटिटी, चार ऑपरेशंस का यूज हुआ है। क्या हो अगर प्लस या माइनस के साथ इंटू या डिवीजन आ जाए, ठीक। जैसे मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर आपसे कोई रेजिस्टेंस पैरेलल में ऐड करा रहा है तो टोटल रेजिस्टेंस की वैल्यू होती है one by R equal to one by R one plus one by R two. आप इसे सॉल्व करके आर की वैल्यू निकालते हो तो मिलता है R one into R two by R one plus R two. जो हम कह रहे थे वो ये था कि टोटल are की वैल्यू जब आप कैलकुलेट करते हो तो इसमें देखो इंटू का भी साइन है, डिवीजन का भी साइन है, प्लस का भी साइन है। प्लस का जो एरर का ढंग है कैलकुलेट करने का वो क्या है, इसके हम एब्सोल्यूट एरर को ऐड करते हैं और इनटू और डिवीजन में हम लोग एब्सोल्यूट एरर नहीं फ्रैक्शनल एरर को ऐड करते हैं या परसेंटेज एरर को ऐड करते हैं। तो दोनों का नेचर अलग-अलग है, इसीलिए अब हम आर में होने वाले परसेंटेज एरर को या आर में होने वाली गलती को किसके ऐड करने से या किस तरह से कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि हम इसमें प्लस का साइन अकेले नहीं लगा सकते हैं, प्लस का थियरी नहीं लगा सकते हैं, इसमें हम डिवीजन की थियरी नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि ये दोनों का कॉम्बिनेशन है, ठीक। तो इसके लिए बच्चों एनसीईआरटी ने आपको एक फार्मूला दिया है। एक्चुअल में वो फार्मूला कैलकुलेट तो होगा, लेकिन वो कैलकुलेट तब होगा जब हम लाग निकालना जानते हो, जब हम डिफ्रेंसिएशन जानते हो, जब हम पार्शियल डिफ्रेंसिएशन जानते हो, ठीक है। तो प्यारे बच्चों अभी हम उस फार्मूले को यूज कर रहे हैं, बाद में अगर आप कहेंगे तो उसके लिए छोटा सा वीडियो बना देंगे कि आप कैसे उस फार्मूले को पाते हो, ठीक। फिलहाल एनसीईआरटी ने यह कहा कि अगर ऐसा किसी सिचुएशन में आप अपने आप को पाते हो तो परसेंटेज एरर को या फ्रैक्शनल एरर को या एब्सोल्यूट एरर को आप इस फार्मूले से कैलकुलेट कर लेना। R square delta R by R one square plus delta R by R two square, ठीक। ये आता है पार्शियल डिफरेंशिएशन लाग इत्यादि के बाद, ठीक है। तो अगर आप इसे याद कर लेते हो तो आप इस सिचुएशन में भी कैलकुलेशन कर सकते हो एब्सोल्यूट एरर का, और एब्सोल्यूट एरर मिल जाएगा तो परसेंटेज एरर का, ठीक। जैसे आप बच्चों ये भी देखे होंगे कि किसी मिरर का जो फोकल लेंथ होता है वो होता है one by F equal to one by U. इसमें भी हम पढ़े हुए मेथड से फोकस लेंथ के जो एरर है उसका कैलकुलेशन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसमें भी प्लस और इनटू और डिवीजन सभी साइन का यूज है। तो हम इसी कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे। कैसे कैलकुलेट करेंगे? Delta F by F square equal to delta V by V square plus delta U by U square, ठीक। इसी तरह से बच्चों कभी आप पढ़ोगे, थोड़े से और अधिक पढ़ोगे, आगे बढ़ोगे तो कैपेसिटी को भी जोड़ा जाता है।
तो कैपेसिटी को जब सीरीज में जोड़ते हैं तो उसके लिए फार्मूला होता है one by C equal to one by C one plus C two. तो इसका जो एरर होगा इसी एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट से हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे। यहाँ सी स्क्वायर हो जाएगा, C one square plus delta C two by C two square, ठीक। तो इसको हम फार्मूला बना करके कैलकुलेशन अपना करेंगे जब तक कि मेरे पास इतना इंफॉर्मेशन ना आ जाए कि लॉग कैसे लिया जाता है, पार्शियल डिफरेंशिएशन कैसे किया जाता है, तब तक हम इसी को ही बेस मान करके कैलकुलेशन करेंगे, ठीक। तो चलिए कुछ कैलकुलेशन इस स्तर का लें जिसमें सभी साइन का यूज किया गया है, प्लस, माइनस, इनटू और डिवीजन का। मान लेते हैं बच्चों कि आपके पास दो रेजिस्टेंस हैं, आर वन और आर टू, जिनकी वैल्यू आपके पास है hundred, hundred plus minus three ohm R one की वैल्यू है और आर टू की वैल्यू है two hundred plus minus four ohm, ठीक। तो सीरीज में एक बार इनको कंबाइन किया गया, एक बार पैरेलल में कंबाइन किया गया, तो टोटल जो एरर है उसको लिखो कि कितना एरर आएगा, ठीक है। तो चलिए, सीरीज तो बहुत ही आसान है। सीरीज में आप जानते हो कि टोटल जो रेजिस्टेंस होता है वो सम हो जाता है R one plus R two के। तो सम के केस में आप जानते ही हो कि जो एब्सोल्यूट एरर है उसे हम लोग ऐड कर देते हैं, तो इसका रिजल्ट हो जाएगा 300 प्लस माइनस सेवन। अगर आप परसेंटेज एरर निकालना चाहते हो तो delta R by R into hundred percent से परसेंटेज एरर भी कैलकुलेट कर लेंगे। Seven by three hundred into hundred percent, ये कैंसिल हो गया, थ्री टू जा सिक्स हो गया, वन सेवन हो गया, यानी कि two point three three percent का परसेंटेज एरर हो जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ नहीं है, प्रॉब्लम पैरेलल में आता है। तो पैरेलल में आपके पास फार्मूला है one by R equal to one by R one plus one by R two. चलो सबसे पहले आर की वैल्यू कैलकुलेट कर लो। One by R one hundred plus one by R two two hundred. आप एलसीएम लोगे, सॉल्व करोगे तो थ्री हंड्रेड बाई हो जाएगा, टू हंड्रेड एलसीएम हो जाएगा, टू प्लस वन यानी कि आर इक्वल टू हो जाएगा two hundred by three sixty six point six six ohm.
ठीक है, ये तो हो गया रेजिस्टेंस टोटल, लेकिन इसमें एरर कैसे कैलकुलेट करेंगे, यही चीज हम आपको समझा रहे थे कि अगर आप प्लस माइनस के साथ इनटू या डिवीजन पाओगे तो जो सिंपल मेथड है वो यूज नहीं होगा, वहां डिफ्रेंसिएशन इत्यादि का यूज करेंगे और उसके बाद जो फार्मूला मिलेगा वो ये होगा delta R by R square, delta R by R one square plus delta R by R two square. Delta R की वैल्यू कैलकुलेट करी जाए, ये हो गया डेल्टा आर वन यहाँ पर छूट गया है, are to छूट गया, delta R one by R one square, delta R two by R two square into R square. जरा आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो तो आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा R by R one square plus delta R two R by R two square. सबके वैल्यू को रखो, delta R one, R one ये है, delta R one three R, R की वैल्यू है sixty six point six six, R one की वैल्यू है one hundred square, delta R two, delta R two है फोर, आर की वैल्यू है sixty six point six six by R two, R two की वैल्यू है टू हंड्रेड का स्क्वायर। सॉल्व कर लो, delta R equal to three, ये हो जाएगा पॉइंट सिक्स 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 सिक्स, तो पॉइंट सेवन लिख दे रहे हैं, प्लस फोर, इसे आप डिवाइड करोगे तो point three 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 आएगा, राउंड ऑफ करके पॉइंट थ्री लिख दे रहे हैं। डेल्टा आर इक्वल टू हो जाएगा point four nine plus four into point zero nine, multiplication check कर लेना, पॉइंट थ्री सिक्स ऐड कर लिया जाए, यानी कि वन पॉइंट एट और यूनिट हो जाएगा ओम का एरर आया, एब्सोल्यूट एरर आया। तो आप इस कैलकुलेशन के रिजल्ट को लिखोगे क्या, R plus minus delta R equal to R की वैल्यू आई सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स है, पॉइंट सेवन लिख लो, प्लस माइनस वन पॉइंट एट ओम। अब अगर यहाँ परसेंटेज एरर कैलकुलेट करना चाहते हो पैरेलल के सिचुएशन में तो हो जाएगा delta R by R into hundred percent is equal to one point eight by sixty six point seven into hundred percent. आप इसका कैलकुलेशन करके पा सकते हो कि वैल्यू क्या होगी। तो एक स्पेशल केस था, ये वो केस है जिसमें कभी आपको जो भी क्वांटिटी मेजर कर रहे हो उसमें प्लस और डिवीजन या इनटू दोनों का सिंबल आ जाए तो आप पार्शियली डिफरेंशिएशन करके निकालते हो। तो चूंकि यहां पर वो बहुत जरूरी नहीं है तो इसीलिए एनसीईआरटी ने एक इक्वेशन बना दिया कि आप इसे याद कर लो और अपना काम आगे बढ़ाओ। ठीक, एक और इसी तरह का क्वेश्चन देखते हैं मिरर का। तो बच्चों एक मिरर का फॉर्म क्वेश्चन है जिसमें आपको u दिया हुआ है। U आप जानते हो मिरर से ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस होता है, और v की वैल्यू दिया हुआ है जिसका मतलब होता है कि मिरर से इमेज कितने डिस्टेंस पर बन रहा है। आपको फोकल लेंथ कैलकुलेट करना है उस मिरर का। तो यहां पर भी आप वही सिचुएशन में अपने आप को पाओगे जैसे रेजिस्टेंस पैरेलल में ऐड करे थे, one by V plus one by U, focal length calculate कर लो, 50.1 प्लस ये 20.1 है, u की वैल्यू है 50.1, 1 बाई एफ, एलसीएम ले लो और सॉल्व कर लो। तो एफ की वैल्यू आपको मिलेगी 20.1 इंटू फिफ्टी पॉइंट वन बाई पॉइंट टू हो जाएगा 70.2। देख लो, ऐड करके रिवर्स कर दिए, इसको कैलकुलेट करेंगे तो मिलेगा 14.36 सेंटीमीटर। लेकिन मेजरमेंट पॉइंट के एक नंबर तक हुआ है तो फोकल लेंथ हो जाएगा 14.4 सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये कैलकुलेशन आप कर सकते हो, जो कि हो गया 14.4 सेंटीमीटर। अब इसमें एरर कैसे लिखेंगे, तो एरर के लिए क्या फार्मूला, फार्मूला नहीं बल्कि फार्मूला टाइप एक इक्वेशन दे दिया है एनसीईआरटी ने, वो क्या था दिमाग में लाओ और इसके लिए अप्लाई करो। हम पहले ही बता चुके हैं, delta F by F square equal to delta V by V square plus delta U by U square. तो डेल्टा एफ इक्वल टू हो जाएगा एफ स्क्वायर का मल्टीप्लाई करो तो delta V F by V whole square, delta U F by U whole square. Delta V की वैल्यू है पॉइंट टू, एफ की वैल्यू आई है फोर्टीन पॉइंट फोर, यू की वैल्यू है twenty point one square, delta U की वैल्यू है point five, fourteen point four, U की वैल्यू है फिफ्टी पॉइंट वन स्क्वायर। सॉल्व कर लिया जाए, ये हो गया hundred forty four by two zero one plus point five, hundred forty four by five hundred one का स्क्वायर। सॉल्व करो इसको तो आपको मिलेगा इसकी वैल्यू शायद पॉइंट वन फोर समथिंग इसकी वैल्यू आती है, पॉइंट वन फोर, चेक कर लीजिएगा, हम देख करके लिख दिए हैं पॉइंट वन फोर सेंटीमीटर, कैलकुलेशन कर लीजिएगा। अब ये जो फिर से बोल रहे हैं कि पॉइंट के कितने नंबर तक आप कैलकुलेशन करोगे, चूंकि पॉइंट के बाद एक नंबर तक है इसलिए आप अपने आंसर को एक ही नंबर तक लिखोगे। तो रिजल्ट कैसे लिखोगे, F plus minus delta F is equal to fourteen point four plus minus point one centimetre. फिर से वही चीज़, अगर परसेंटेज एरर पूछ ले तो अब आप परसेंटेज एरर निकालने में माहिर हो चुके होंगे। ये हो जाएगा point one by fourteen point four into hundred percent, point हटाओगे हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा वन में, कैलकुलेशन कर लिया जाए तो वन फोर फोर से वन हंड्रेड में डिवाइड करेंगे, पॉइंट जीरो सेवन बार चेक कर लो, यानी कि रफली ये पॉइंट सेवन परसेंट आ जाएगा पॉइंट के एक नंबर तक राउंड ऑफ लेने के बाद। तो ये हो गया फोकस लेंथ में कितने परसेंट का एरर होगा और कैलकुलेशन के बाद आप उसे कैसे एक्सप्रेस करोगे। ठीक, तो ये दो क्वेश्चन जरूर आप देखिएगा बच्चों, और इसका जो फार्मूला बोले हैं उसे याद जरूर रखना, ठीक है, वो बहुत जरूरी है। ठीक, चलो एक क्वेश्चन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन लेते हैं कि आपके पास ए और बी दो क्वांटिटी है जिसकी वैल्यू है A equal to one plus minus point two metre, one point zero plus minus point two metre, और बी की वैल्यू है two point zero plus minus plus minus point two metre. ठीक, तो आप अंडर रूट ए बी के कैलकुलेशन में होने वाले एरर को कैलकुलेट करो, कैलकुलेट करो अंडर रूट ए बी। तो चलो मान लेते हैं अंडर रूट ए बी को ए वाई, इसका कैलकुलेशन करें। ए की वैल्यू है 1.0, बी की वैल्यू है 2.0, 1.0 में 2.0 का मल्टीप्लाई करेंगे अंडर रूट टू आ जाएगा, और अंडर रूट टू की वैल्यू है 1.414। चूंकि कैलकुलेशन हम लोग पॉइंट के एक ही नंबर तक कर रहे हैं इसलिए इसका रिजल्ट हो जाएगा 1.4। ठीक, अच्छा ये y जो फिजिकल क्वांटिटी है उसका यूनिट क्या होगा, metre into metre, metre square हो जाएगा। मीटर स्क्वायर का स्क्वायर रूट वर्गमूल निकालोगे तो मीटर आएगा, तो इसका भी वैल्यू हो जाएगा मीटर, यानी कि अंडर रूट ए बी की जो वैल्यू होगा वो हो जाएगा 1.4 मीटर। अब इसमें होने वाले एरर को देखा जाए तो ये जो y है जिसकी value under root A B है, इसको हम लोग लिख सकते हैं a power one by two into B का पावर वन बाई टू हो जाएगा। तो परसेंटेज एरर या फ्रैक्शनल एरर ऐड करी जाती है कब, जब इनटू या डिवीजन हो तो इनटू हो रहा है तो फ्रैक्शनल एरर, या जरूरत होगा तो परसेंटेज एरर ऐड कर लेंगे। यहाँ हम फ्रैक्शनल एरर ऐड कर रहे हैं, पावर से मल्टीप्लाई हो जाता है, इसलिए डेल्टा y इक्वल टू हो जाएगा one by two delta A by A plus delta B by B into Y. Value रख लो, delta y equal to one by two, delta A की वैल्यू है point two by one point zero, delta B की वैल्यू है point two by two point zero और y की वैल्यू आई है वन पॉइंट फोर। तो टू से तो वन पॉइंट फोर कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा टू बाई टेन, ये हो जाएगा टू बाई ट्वेंटी, और ये कैलकुलेट कैंसिल कर लो तो पॉइंट सेवन हो जाएगा। एलसीएम ले लिया जाए, ट्वेंटी एलसीएम हो जाएगा। तो जब ट्वेंटी एलसीएम हो जाएगा, या आप यहीं कैंसिल कर लो, ये हो गया वन, ये हो गया टेन, टेन से डिवाइड करोगे पॉइंट टू आएगा और टेन से डिवाइड करोगे पॉइंट वन आएगा, यानी कि हो जाएगा पॉइंट थ्री, और पॉइंट थ्री का पॉइंट सेवन में मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा ट्वेंटी वन, यानी कि पॉइंट टू वन। और आंसर चूंकि डाटा जो दिया है पॉइंट के एक नंबर तक दिया है, तो आंसर भी हम लोग पॉइंट के एक नंबर तक ही देंगे। तो आंसर आप कैसे लिखोगे, आंसर लिखोगे y plus minus delta y, यहाँ y क्या है अंडर रूट ए बी, जिसकी वैल्यू निकालना था, delta y under root A B की वैल्यू में होने वाला एब्सोल्यूट एरर है, ये हो जाएगा y है 1.4 और एरर है इसमें 0.2 यूनिट है मीटर। ठीक, ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का एक क्वेश्चन था। ठीक है, तो इस तरह से आपके सामने लगभग जितने तरह के क्वेश्चन हो सकते हैं परसेंटेज एरर के, वो हमने समझाए। ठीक है, आप अपने नोटबुक, आप अपने टेक्स्ट बुक से या जो भी रिकमेंडेड बुक होगी आपके कॉलेज में चलता होगा, उससे इससे मैच करता हुआ क्वेश्चन जरूर लगाने की कोशिश करिएगा। लगाएंगे तो आपको खुद समझ में आएगा। ठीक, मिलते हैं अगले वीडियो में बच्चों, तब तक के लिए पढ़ाई पे ध्यान देते रहिएगा, खेलते रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, लेकिन सब कुछ करने के बाद पढ़ते भी रहिएगा। Bye bye.